Hi, it's math, it must be Maths by Amiya. Welcome again to the world of Maths by Amiya. तो ये CGL चालीसा का Season 2 का द्वितीय अध्याय है जिसको मैंने नाम दिया है त्रेतायुग। ये मैंने नाम क्यों दिया है, नहीं दिया है, मैं आपको बताऊंगा बाद में। मैं चाहता हूं कि आप वीडियो को करो पॉज और इस क्वेश्चन को करो आप सॉल्व। सो आई होप आपने वीडियो को पॉज किया होगा, क्वेश्चन को सॉल्व किया होगा। सो एक्चुअली हमारा जो युग सिस्टम है वो चार युग में है, सतयुग, त्रेतायुग, द्वापर युग एंड कलयुग, जिसमें हम जी रहे हैं अकॉर्डिंग टू द माइथोलॉजी। अब मैं आपको बताता हूं कि त्रेता युग को त्रेता युग क्यों कहा जाता है। दो कारण है त्रेता युग को त्रेता युग कहने का। त्रेता का मतलब होता है समूह ऑफ तीन, एंड ट्रिग्नोमेट्री भी actually the collection of three है, साइन, कॉस, टैन। आप रिवर्स में काम कर सकते हो, but actually trigo is the collection of three. तो मैंने त्रेता को इससे रिलेट किया था और मैं त्रेता युग के बारे में आपको थोड़ा सा बताना चाहता हूं कि सतयुग में धर्म जो है वो चार पैरों पे खड़ा था, त्रेता युग में धर्म तीन पैरों पे खड़ा था। शायद इस तीन पैरों पे खड़ा होने से इसे त्रेता युग बोलते हैं। देन द्वापर में दो पैरों में और कलयुग में धर्म एक पैरों पे खड़ा है। ये एक रीजन हो सकता है। या त्रेता युग में तीन अवतार हुए थे विष्णु के, वामन, परशुराम एंड राम, शायद इसके कारण भी इसको त्रेता युग बोला जा सकता है। तो जो भी रीजन हो, त्रेता का मतलब मैं ट्रिग्नोमेट्री से रिलेट करता हूं और मैंने आपके दो कॉन्सेप्ट को एक साथ डाल के सॉल्व किया है। तो जिन लोगों को पता है मैं कॉन्सेप्ट बता दूंगा बहुत प्यार से, आप देखिएगा क्योंकि आपको एक HomeWork भी सॉल्व करना है। अगर आपके root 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 infinite transverse series होता है एंड सारे टर्म्स आपके प्लस होते हैं तो बहुत सिंपल सा होता है। यहां पे जो हिडन है, जो कुछ नहीं लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, वन। तो ये आपका डिफरेंस होता है दो नंबर का और ये दो नंबर का प्रोडक्ट होता है। मैं आपको बता दूंगा कि ये लिखा हुआ क्या है। सो, अगर मैं आपसे बोलूं कि दो नंबर का प्रोडक्ट ट्वेल्व है एंड दो नंबर का डिफरेंस वन है तो वो नंबर फोर होंगे या थ्री होंगे, बिकॉज कुछ नहीं लिखा हुआ तो वन हिडन लिखा हुआ है, वो नंबर फोर होंगे या थ्री होंगे। मैं आपको रिपीट करूंगा एंड सारे साइन प्लस हैं तो मैं फोर लूंगा। तो मुझको पता है सेक एक्स का वैल्यू होता है क्या है, फोर। ये मैं रिपीट करके आपको बता दूंगा। अब टेन स्क्वायर एक्स एक ट्रिग्नोमेट्रिकल आइडेंटिटी नहीं, एक फॉर्मूले की तरह ट्रीट होता है जिसका वैल्यू होता है one minus cos x and one plus cos x. मैं कॉन्सेप्ट आपको बताऊंगा, आप ध्यान से देखिएगा क्योंकि आपको एक करना है क्वेश्चन सॉल्व। सेक एक्स अगर फोर है तो कॉस एक्स का वैल्यू होगा वन बाई फोर। अगर मैं यहां पुट कर दूं one minus one by four upon one plus one by four, तो इसका जो वैल्यू हो जाएगा थ्री बाई फाइव और यही हमारा आंसर होगा। तो चलिए, ये मैंने एक्सप्लेन किया है उन लोगों के लिए जिन्होंने इस कॉन्सेप्ट पे कमांड कर रखा है, जिनके बारे को ये कॉन्सेप्ट पता है। अब मैं आपको पहले इसे प्रूफ करके बताऊंगा, मैं इसे प्रूफ नहीं करूंगा, इसे मैं रिपीट कर दूंगा और आप देखिएगा, सीखिएगा और सॉल्यूशन को, दैट मीन्स HomeWork को सॉल्व कीजिएगा। तो चलते हैं हम लोग इसके प्रूफ के बारे में, tan square x by two. आइए पहले इसको प्रूफ करते हैं और बैकवर्ड प्रूफ करता हूं तो ज्यादा इजी होगा। आपको पता होता है कॉस टू एक्स का जो वैल्यू होता है एक्चुअली वो होता है two cos square x minus one. So we can say cos x का वैल्यू होगा which one is two Cos square x by two minus one. Similarly एक और फॉर्मूला होता है कॉस एक्स का, which one is what, one minus two sine square x by two, ये मुझे पता है। अगर मैं आपसे पूछूं वन माइनस कॉस एक्स का क्या वैल्यू होगा, तो मैं अगर वन माइनस कॉस एक्स करूं और यहां से सब्ट्रैक्ट करूं, मुझको पता है ये two sine square x by two बचेगा। Fine. And one plus cos x का वैल्यू क्या होगा, अगर आप इसको ऐड कर दीजिएगा तो वन वन कैंसिल आउट हो जाएगा, यहां बच जाएगा two cos square x by two. This one is cancel out, which one is tan square x by two. Tan square x by two is equal to one minus cos x and one plus cos x. या बाकी और भी तरीके हैं इसको निकालने का, बट ये बहुत सही क्वेश्चन है। अब मैं आपको बताता हूं दूसरा कॉन्सेप्ट। अगर आपके पास लिखा हुआ है m plus n under root, m plus n under root, m plus n under root, similarly इस टाइप कुछ लिखा हुआ है, इनफाइनाइट ट्रांसवर्स सीरीज है, तो आपको एक बात पता होनी चाहिए, द बेस्ट वे, इधर तो आप इसको यहां पे x मानो, स्क्वायर करो, स्क्वायर करो, सॉल्व करो, या x प्लस वाई एक मेरा वीडियो बेस पे आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। आपको करना क्या है, द फर्स्ट अंडर ब्रैकेट के होता है वो होता है प्रोडक्ट ऑफ नंबर्स, और जो सेकंड होता है वो होता है डिफरेंस ऑफ नंबर्स। दो नंबर्स का प्रोडक्ट इसे रिप्रेजेंट करता है, दो नंबर का डिफरेंस इसे रिप्रेजेंट करता है। ये हम बहुत इजीली से इसको सॉल्व कर सकते हैं। देखो यहाँ पे 12 है तो मुझको पता है फोर इंटू थ्री है, और यहाँ कुछ नहीं दिया तो 1 दिया है, मतलब ये फोर इंटू थ्री होगा। अगर सारे के सारे टर्म्स प्लस में होते हैं तो आंसर हम लोग लेते हैं बड़ा, अगर सारे के सारे टर्म्स माइनस में होते हैं तो आंसर हम लोग लेते हैं छोटा, ये मुझको पता है। अगर इस प्लस के बदले में माइनस कर देता सारे के सारे टर्म्स को, तो प्लस करने से मुझको पता है ये फोर इंटू थ्री और फोर माइनस थ्री है, आंसर फोर था, माइनस करने पे इसका आंसर थ्री होता है। यही कॉन्सेप्ट है आपके चालीस का दो का। तो आपने शायद कुछ सीखा होगा, या अगर आपको पता होगा तो इसको रिकॉल किया होगा। तो अब क्वेश्चन सॉल्व करने की बारी आती है आपकी। चलिए चलते हैं HomeWork की तरफ। सो ये रहा आपका HomeWork क्वेश्चन। सेक एक्स का टर्म्स दिया हुआ है 15 2 15 2 15 2, but all are the minus, and आपसे tan square x by two का क्वेश्चन पूछा गया है। मैं चाहता हूं वीडियो को करो पॉज, आप आंसर को कमेंट में करो पोस्ट, और आपके कुछ सजेशन हो तो आप बताइए, मैं ट्राई करूंगा उसको इंप्लीमेंट करने का। मैं अपना बेस्ट दूंगा, आप अपना बेस्ट दीजिए। आइए मिलकर रिजल्ट को क्रैक करते हैं। Myself Amiya, God bless you, happy learning and bye bye.